लेक्चर 11 के पांचवें भाग और अंतिम भाग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी तक जो हमने इस लेक्चर में देखा है, Duality और Lagrangian के बारे में हमने बात किया है। तो इस पूरी जर्नी में, इस पूरी यात्रा में जो अंतिम पार्ट है वो है KKT Conditions. और KKT Conditions यानी करश कुन टकर कंडीशन जिसे हम कहते हैं, ये एग्जैक्टली वही है जो हमने अनकंस्ट्रेंड ऑप्टिमाइजेशन में देखा था, जो हमने first and second order optimality condition देखी थी। लेकिन ये जो KKT कंडीशन है ये कंस्ट्रेंड ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के लिए है। तो आपको अगर याद हो, हमने जब अनकंस्ट्रेंड ऑप्टिमाइजेशन की बात की थी तो हमने बोला था कि कब हमें कैसे पता हो कि कोई point x star optimal point है, तो हमने उसका आंसर दिया था। उसके दो आंसर थे, एक फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन और एक second order condition. First order condition थी कि जो ग्रेडियंट एक्स स्टार का है, एफ एफ का जो ग्रेडियंट है एक्स स्टार पे, वो जीरो होना चाहिए। और सेकेंड ऑर्डर कंडीशन थी कि जो हेसियन है वो पॉजिटिव डेफिनेट होना चाहिए या फिर सेकंड डेरिवेटिव जो है वो जीरो से बड़ा होना चाहिए। ये हमारी दो कंडीशन आई थी, मगर ये अनकंस्ट्रेंड ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के लिए थी। अब हम जो अभी तक जो हमने Duality और Lagrangian की बात की है, इसमें हमने कंस्ट्रेंड ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम की बात की है, यानी जहां पर मेरे पास एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन है और मेरे पास कुछ कंस्ट्रेंट्स भी हैं। तो कंस्ट्रेंड ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के लिए ये दोनों कंडीशन जो हमने देखी थी, फर्स्ट ऑर्डर और सेकंड ऑर्डर ऑप्टिमैलिटी कंडीशन, यानी ग्रेडियंट जीरो और हेसियन पॉजिटिव डेफिनेट, ये कंडीशन कंस्ट्रेंड ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम में नहीं लगती है। तो उस जब हमने कंस्ट्रेंड ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करना चालू किया तो हमने आ, पहले Lagrangian लिखा, और ये हमने देखा हुआ है कि हमने पहले Lagrangian लिखा, और मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ हमने क्या किया था। हमने पहले एक कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम लिया, हमने उसका Lagrangian लिखा जो कि अनकंस्ट्रेंड ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम है। फिर हमने उसको उन्हीं ऑप्टिमैलिटी कंडीशंस को यूज करके x के रिस्पेक्ट में मिनिमाइज किया, L को x के रिस्पेक्ट में मिनिमाइज किया, तो हमें मिल गया हमारा लैग्रेंज डुअल फंक्शन। और उसके बाद हमने बात करी लैग्रेंज डुअल फंक्शन को मैक्सिमाइज करने की, क्योंकि डुअल फंक्शन जो है हमारे प्राइमल फंक्शन का, जो ये जो हमारा प्राइमल प्रॉब्लम है, और ये वर्ड्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप इन वर्ड्स को फिर से ध्यान रखें, याद रखें। जो हमारा ओरिजिनल प्रॉब्लम है वो प्राइमल प्रॉब्लम है। हम ओरिजिनल प्रॉब्लम से Lagrangian लिखकर फिर डुअल लिखते हैं और फिर वो हमारा डुअल प्रॉब्लम बन जाता है, तो इसे हम प्राइमल डुअल, प्राइमल डुअल ऐसा कहते हैं, है ना। तो जो हमारा ओरिजिनल प्राइमल प्रॉब्लम है, जो डुअल फंक्शन है, लैग्रेंज डुअल फंक्शन है, वो उसका लोअर बाउंड देता है। मतलब ओरिजिनल प्रॉब्लम के ऑप्टिमाइजेशन जो जो भी ऑप्टिमल आंसर है, जो डुअल है उसका वो लोअर बाउंड देता है, यानी वो हमेशा उससे जो भी आप आंसर निकालेंगे वो उससे हमेशा छोटा ही होगा। तो हम चाहेंगे कि ये दोनों करीब करीब आस आसपास आ जाएं और इसके लिए हम जी लैम्डा न्यू यानी हमारे जो लैग्रेंज डुअल फंक्शन है उसको मैक्सिमाइज करते हैं, हम ये करते हैं। तो ये हमने देखा था और फिर हमने बात करी थी आ, जो डुअल प्रॉब्लम को मैक्सिमाइज करके जो आंसर आता है, हमने इसे डी स्टार किया बोला था और हमने बोला था कि जो डी स्टार जो है यानी जो डुअल का आंसर है जो कि प्राइमल से आ रहा है, प्राइमल डुअल जो हमारा ये जो हमारा सीक्वेंस है प्राइमल और डुअल का, तो डुअल जो है प्राइमल से आ रहा है और ये जो डी स्टार है वो उसका ऑप्टिमल है, डुअल का ऑप्टिमल है, और पी स्टार है वो प्राइमल का ऑप्टिमल है। तो डी स्टार पी स्टार से हमेशा या तो छोटा होगा या उसके बराबर होगा। तो D star is less than equal to P star, इसी को हम हमने कहा था, इसे हम कहते हैं वीक Duality. और जब D star is equal to P star हो जाता है तब हम उसे कहते हैं स्ट्रॉन्ग Duality. तो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि कि जो हमारा प्राइमल है वो चाहे कॉन्वेक्स हो चाहे ना हो, डुअल हमेशा कॉन्केव होगा। और यही सबसे बड़ी खासियत है डुअल प्रॉब्लम में जाने की कि हमें नॉन कॉन्वेक्स प्रॉब्लम का जो कि इजीली सॉल्व नहीं हो सकते हैं कई बार, उनका हमें कॉन्केव वर्जन मिल जाता है जो कि हम सॉल्व कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हमने ओरिजिनल प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है, लेकिन कम से कम हमें उस ओरिजिनल प्रॉब्लम का लोअर बाउंड मिलने लग जाता है। और कॉन्वेक्सिटी के केस में तो वो दोनों बराबर हो जाते हैं और इसे इसे ही हम स्ट्रॉन्ग Duality कहते हैं। और जो P star minus D star है, ये जो गैप है, ये जो ये जो डिफरेंस है, हम इसे Duality गैप कहते हैं। इसे हम Duality गैप कहते हैं। यानी हो सकता है पी स्टार सौ हो मगर डी स्टार नब्बे हो, क्योंकि डी स्टार हमेशा पी स्टार से छोटा होता है या उसके बराबर होता है। तो अब ये ये तो स्ट्रॉन्ग Duality और वीक Duality की बात हो गई, लेकिन अभी तक हमने आ, इस बारे में बात नहीं करी है कि अनकंस्ट्रेंट प्रॉब्लम्स की ऑप्टिमैलिटी कंडीशंस क्या होती है और जब हम जब हम प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो तो हमारे कंस्ट्रेंट्स का होता क्या है, क्या कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई होते हैं या नहीं होते हैं, लैम्डा और न्यू की जो हमने बात की थी उनका क्या होता है, उनकी कौन सी वैल्यूज अच्छी आती हैं। तो ये जो आखिरी पार्ट है, ये जो थ्योरी का पार्ट जो हमारा बचा हुआ है, अब हम इस लेक्चर में उसको देखेंगे। तो मैं आपको सबसे पहले फिर से एक बार आ, हमारे Lagrangian में ले लेके जाना चाहता हूँ और मैं एक आपको कंसेप्ट बताना चाहता हूँ जिसका नाम है Complementary Slackness. इस वर्ड पे आप ज़्यादा ध्यान न दें, आ, ये बड़े ही थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड वर्ड भरी लगता है, मगर इसके इसका मतलब बड़ा ही आसान और और सरल है। तो चलिए इसको समझते हैं। तो ये यहाँ पे हम ये कहना चाह रहे हैं कि मान लीजिए हमने मान लीजिए हमने हमारा ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम जो है सॉल्व कर लिया Duality में जाकर, मतलब डुअल फंक्शन लिखकर। और आ, आपको ध्यान रहे कि जब हम डुअल फंक्शन लिखते हैं, जब हम भी जब भी हम डुअल फंक्शन लिखते हैं तो हम मैक्सिमाइज करते हैं जी लैम्डा न्यू को, यानी कि हम <clears throat> हम इसको मैक्सिमाइज करते हैं, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, maximization of G lambda nu such that lambda is greater than zero. ये हमारा किसी भी प्राइमल प्रॉब्लम का डुअल प्रॉब्लम है। और इसके लिए हमें हमें ये नहीं सोचना है कि कौन से ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम का, ये हर ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम का डुअल प्रॉब्लम यही होता है। तो मान लीजिए मैं इसे मैक्सिमाइज करता हूँ और ये कॉनकेव प्रॉब्लम है, यानी this is also equal to minimizing minus G lambda nu, क्योंकि कॉन्वेकेव है इसलिए minus G lambda nu convex है, तो ये मेरा कॉन्वेक्स प्रॉब्लम हो गया। और हमने कहा था कि भाई अगर कॉन्वेक्स प्रॉब्लम है तो आप सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि मान लीजिए इसका answer the optimal is given by lambda star and nu star, right. तो मैंने ड्यूअल प्रॉब्लम को सॉल्व किया और मान लीजिए उसका ऑप्टिमल आता है लैम्डा स्टार न्यू स्टार, ठीक है। और हमने प्राइमल प्रॉब्लम सॉल्व किया था जब Lagrangian सॉल्व किया था, माफ कीजिएगा, तो तो हमारा कुछ एक्स स्टार भी आया था जो कि जी लैम्डा न्यू का फंक्शन था। तो मैं इसमें इसमें लैम्डा न्यू को डालकर मैं एक्स स्टार भी निकाल सकता हूँ, यानी एक्स स्टार जो भी हो, मतलब मैं ऐसे अभी ऑप्टिमल नहीं कह रहा हूँ, मगर मैं एक्स स्टार निकाल सकता हूँ lambda nu, optimal lambda nu की वैल्यू डालकर, क्योंकि आपको ध्यान रहे जब हमने Lagrangian लिखा था तो हमें नहीं पता था लैम्डा न्यू क्या है, तो हमने किसी लैम्डा न्यू के लिए उसको लिख दिया था और फिर हमने बाद में उसको मैक्सिमाइज किया था, ठीक है। तो अभी तक की जो कहानी है वो ये है कि हमारे पास एक्स स्टार है, हमारे पास लैम्डा स्टार है और हमारे पास न्यू स्टार है। अब हम वापस पिछली स्लाइड में आते हैं, तो इसे आप ध्यान से पढ़िए कि suppose X star lambda star are primal and dual feasible with zero duality gap. X star is primal feasible का मतलब ये है कि एक्स स्टार जो कंस्ट्रेंट्स है वो सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है, सिंपल। फीजिबिलिटी मतलब कंस्ट्रेंट सेटिस्फैक्शन, राइट। तो एक्स स्टार अगर कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई कर रहा है, यानी मुझे अगर मैंने कुछ डुअल प्रॉब्लम सॉल्व किया और मुझे एक्स स्टार मिल गया है जो कि जी लैम्डा न्यू है, तो lambda star nu star, if if X star is primal feasible then X star satisfies constraints, X star constraint satisfy करता है, ठीक है, तो इसका मतलब ये है, तो फिर से मैं पढ़ता हूं, if x star and lambda star are primal dual feasible, यानी एक्स स्टार कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई करता है, प्राइमल फीजिबल है, और लैम्डा स्टार डुअल फीजिबल है, मतलब लैम्डा भी अपना कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई करता है। लैम्डा का कंस्ट्रेंट क्या है? लैम्डा का कंस्ट्रेंट है कि वो जीरो से बड़ा है, यानी अगर लैम्डा स्टार जीरो से बड़ा है और एक्स स्टार उसके कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई करता है। क्या कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई करता है? कंस्ट्रेंट्स क्या है? कंस्ट्रेंट्स ये हैं, F I X less than equal to zero पहला कंस्ट्रेंट है, I equal to one to P, और H J X is equal to zero दूसरा कंस्ट्रेंट है, J is equal to one to M, है ना। ये दो कंस्ट्रेंट हमने देखे थे, एक्स स्टार इनइक्वालिटी कंस्ट्रेंट भी सेटिस्फाई कर रहा है, एक्स स्टार इक्वालिटी कंस्ट्रेंट भी सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। अगर हमें ऐसा कुछ एक्स स्टार लैम्डा स्टार मिला है, पहली बात। दूसरी बात, अगर हमारा Duality गैप जीरो है, यानी कि D star is equal to P star, ठीक है, तो D star is equal to P star का मतलब ये है कि जो हमारा एफ नॉट एक्स स्टार है वो G lambda star nu star के बराबर है, क्योंकि ये था पी स्टार और ये था डी स्टार, ठीक है। तो ये दोनों बराबर हैं, ये तो बस डेफिनेशंस की बात कर रहा हूं मैं, D star is G lambda star nu star, है ना, और P star is F naught X star. पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि चूंकि एफ नॉट एक्स स्टार, चूंकि चूंकि ये हमारा Duality गैप जीरो है, इसका मतलब ये भी है कि जो Lagrangian है, आपको ध्यान हो हमने बात की थी कि G G lambda star G lambda nu is always less than जो हमारा एफ नॉट एक्स स्टार है, है ना, वो उससे छोटा भी है और उसके बराबर भी है, छोटा है या उसके बराबर है या उसके बराबर है, इसका मतलब दोनों बराबर हुए, है ना। क्योंकि हमने इसको बोला था ये लोअर बाउंड देता है, लेस देन इक्वल टू वाला बाउंड देता है। तो बेसिकली मैं बोलना चाह रहा हूं कि जो हमारा ये इक्वेशन है, ठीक है, ये इक्वेशन है वो एफ नॉट एक्स स्टार के बराबर हो जाएगा। हमारा जो Lagrangian का जो आंसर है वो X F naught X star के बराबर हो जाएगा, क्योंकि G lambda nu is always less than equal to Lagrangian, but this is also equal to F naught X star, क्योंकि D star is equal to P star. मैं मैं इस अजम्पशन से आ रहा हूं, राइट, ये हमारा अजम्पशन है कि ऐसा अगर ऐसा अगर हो रहा है तो क्या होगा, ठीक है। तो हम इसको फिर से देखते हैं, ऐसा अगर हो रहा है तो क्या होगा। तो मैं इसे फिर से लिखता हूं, मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि F naught X star plus lambda I F I X star plus nu J H J X star जो है एफ नॉट एक्स स्टार के बराबर है, क्योंकि Duality गैप जीरो है, ठीक है। यानी ये और ये कट गए, यानी कि lambda I F I X star का summation I equal to one to P plus nu J H J X star is equal to zero, J is equal to one to M.
ठीक है, मगर हमने ये भी कहा था कि एक्स स्टार जो है वो प्राइमल फीजिबल है, यानी ये टर्म जीरो है, एच जे एक्स स्टार सारे के लिए जीरो है, यानी कि lambda I F I x star is equal to zero because H J x star is equal to zero because x star is primal feasible. ठीक है, तो ये जीरो हो गया। अब देखिए ध्यान से, ये समेशन जीरो है। अब अब हमारे पास बड़ा ही बड़ी ही रोचक स्थिति है यहाँ पर। जो एफ आई एक्स स्टार है वो सब लेस देन जीरो है या इक्वल टू जीरो है, क्योंकि ये हमारा कंस्ट्रेंट है। ये तो आपको ध्यान ही होगा कि ये प्राइमल फीजिबल है, यानी ये zero less than equal to zero होने चाहिए, राइट। और लैम्डा आई जो है वो ग्रेटर देन जीरो होने चाहिए, greater than equal to zero होने चाहिए। तो दोनों कैसे एक साथ हो सकता है? मतलब आप देखिए कि इसमें जो इस इस इसके अंदर के जो सारे टर्म है वो या तो जीरो है या निगेटिव है, और इन सब का समेशन जीरो है। यानी मेरे पास बहुत सारे नंबर हैं, वो या तो जीरो होंगे या निगेटिव होंगे, और उन सब का समेशन जीरो होगा। तो फिर तो हमारे पास बस एक ही रास्ता बचता है कि वो सारे नंबर जीरो होने चाहिए। आप समझ रहे हैं ना? क्योंकि अगर मेरे पास एक बहुत सारे नंबर्स का समेशन है, देखिए ये ये जो ये है ये less than equal to zero है, lambda I F I x star less than equal to zero है क्योंकि लैम्डा ग्रेटर देन जीरो है और F I less than equal to zero है क्योंकि एक्स स्टार प्राइमल फीजिबल है। तो ये मेरे पास बहुत सारे समेशन है नंबर्स के, और ये सब इक्वल टू जीरो है क्योंकि हमने यहाँ देखा था, क्योंकि हमने ये वाली बात देखी है कि प्राइमल फीजिबल है और P star is equal to D star है, या यानी इनका समेशन भी जीरो है और ये सारे नंबर निगेटिव भी हैं या बराबर हैं जीरो के। यानी एक ही ऑप्शन बचता है, एक ही विकल्प बचता है, एक ही रास्ता बचता है कि all lambda I F I x star are equal to zero for I equal to one to P. यानी अगर मेरे पास बहुत सारे नंबर्स हैं जो कि जीरो से कम हो सकते हैं और उनका समेशन जीरो है, तो मेरे पास केवल एक रास्ता बचता है कि वो सारे नंबर ही जीरो होंगे, अदरवाइज ये संभव ही नहीं है, है ना। तो हमें ये समझ में आया है, और मैं इसको फिर से आपके लिए लिख देता हूं अच्छे से कि lambda I star F I x star is equal to zero for all I from one to P. यानी हर आई के लिए ये सत्य है। अब चूंकि हर आई के लिए सत्य है तो बड़ा ही आसान चीज़ है ये तो कि हमारे पास दो नंबर हैं, उन दो नंबर का प्रोडक्ट, उन दो नंबर का जो मल्टीप्लिकेशन है वो जीरो है। वो तभी हो सकता है कि उनमें से कोई एक जीरो है या दोनों जीरो हो, और कोई संभव नहीं है। यानी इधर Lambda I is equal to zero और F I x star is equal to zero, ठीक है। यानी कि अगर मेरा कंस्ट्रेंट एक्टिव कंस्ट्रेंट है, एक्टिव कंस्ट्रेंट का मतलब यह है कि F I x star less than zero है, तो जो मेरा लैम्डा है उसका करस्पॉन्डिंग लैम्डा होगा वो जीरो होगा। और अगर कंस्ट्रेंट जस्ट सेटिस्फाई हो रहा है, बाउंड्री पे सेटिस्फाई हो रहा है, राइट, तो उसका lambda greater than equal equal to zero हो सकता है, राइट। तो ये ये इस बात को आपको मैं थोड़ा सा विस्तार से समझाना चाहता हूं। और इसी कंडीशन को हम कहते हैं Complementary Slackness, यानी कि जो मेरे इनइक्वालिटी कंस्ट्रेंट्स हैं या तो वो इक्वालिटी पे सेटिस्फाई होंगे, है ना, मतलब आप ध्यान दें कि हमारे जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो कुछ इस तरह दिखते हैं, less than equal to zero, तो या तो वो इक्वल टू जीरो यानी इक्वालिटी पे सेटिस्फाई होंगे, या फिर उनका करस्पॉन्डिंग लैम्डा जो होगा वो जीरो होगा। इसी को हम कहते हैं Complementary Slackness. और इसको आप अब हमारी जो मैथमेटिकल भाषा में हम ये कहते हैं कि ith constraint inactive at optimum implies lambda I is equal to zero, यानी कि इनएक्टिव का मतलब ये है कि जो वो जो कंस्ट्रेंट है उसके अंदर में हमारा ऑप्टिमल वैल्यू आ रहा है, उसके एज पे नहीं आ रहा है, मतलब इक्वल टू पे नहीं आ रहा है। और अगर lambda I greater than zero है, यानी कि आयत कंस्ट्रेंट जो है वो एक्टिव है, यानी कि अगर लैम्डा ग्रेटर देन जीरो आ गया है आपका, यानी आयत कंस्ट्रेंट जो है वो less than zero less than zero हो गया है, ठीक है। तो आ, मैं इसे फिर से रिपीट कर देता हूं कि अगर मेरा कंस्ट्रेंट इनएक्टिव है, यानी कि एफ आई एक्स जो है लेस देन जीरो है, ठीक है, इनएक्टिव मतलब कि वो बाउंड्री पे नहीं है, तो लैम्डा आई जीरो होगा, उसका करस्पॉन्डिंग लैम्डा जीरो होगा। अगर कंस्ट्रेंट एक्टिव है, यानी कि F I x less than F I x equal to zero है, तो उसका लैम्डा आई जो होगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा, ठीक है। इसे हम कहते हैं Complementary Slackness. तो अब हमारे पास हमने जो भी देखना था हमने देख लिया है, हमने primal dual primal feasibility dual feasibility check करी, हमने कहा कि अगर जीरो Duality गैप है तो ऐसा होगा, तो इसी को हम Complementary Slackness कहते हैं। तो अब हम लिख सकते हैं ऑप्टिमैलिटी की कंडीशन। मैं ऑप्टिमैलिटी की कंडीशन क्यों कह रहा हूं, क्योंकि P star is equal to D star, यानी कि जो मुझे डी स्टार से मिला है वो पी स्टार के बराबर है, यानी कि मेरा लैम्डा स्टार ऑप्टिमल है या मेरा यानी मेरा एक्स स्टार ऑप्टिमल है। और अगर एक्स स्टार ऑप्टिमल है तो हम ऑप्टिमैलिटी कंडीशन की बात कर सकते हैं। तो एक्स स्टार अगर ऑप्टिमल है तो Complementary Slackness भी फॉलो होने वाला है, यानी कि या तो लैम्डा जीरो होगा या एफ आई एक्स जीरो होगा, दोनों में से कोई एक जीरो हो सकते हैं, ठीक है। तीसरी बात यह है कि एच जे एक्स तो हमेशा जीरो होता ही है, तो न्यू की न्यू की जो वैल्यू आ रही है हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, न्यू की कोई भी वैल्यू आ सकती है, लेकिन लैम्डा की या तो जीरो आएगी या ग्रेटर देन जीरो आएगी, ठीक है। तो अब हम हमारे आखिरी स्लाइड आखिरी पड़ाव में जाते हैं, जिसे हम कैरेश कून टकर कंडीशंस यानी KKT Conditions कहते हैं। ये जो कंडीशंस हैं ये एग्जैक्टली जो हमारी फर्स्ट ऑर्डर और सेकंड ऑर्डर ऑप्टिमैलिटी कंडीशन हमने आ, देखी थी अनकंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के लिए, ये वही कंडीशंस हैं कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के लिए। यानी आप इन कंडीशंस को लिखकर आप कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम वैसे ही सॉल्व कर सकते हैं जैसे आप अनकंस्ट्रेंट प्रॉब्लम सॉल्व करते थे ग्रेडियंट को जीरो लिखकर और हेसियन को पॉजिटिव डेफिनेट लिखकर, ठीक है। तो हमारे चार कंस्ट्रेंट्स, हमारे चार कंडीशंस क्या क्या हैं। पहला कंडीशन तो ये है कि अगर एक्स स्टार ऑप्टिमल है तो उसे कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई करना चाहिए, ये तो कोई बड़ी बात है ही नहीं। ये तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर मैंने आपको कोई ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम दिया है तो उस ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम का अगर ऑप्टिमल आप मुझे देते हैं तो ऑप्टिमल जब तक कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई नहीं करेगा वो ऑप्टिमल कहलाएगा ही नहीं, क्योंकि वो तो रूल का उल्लंघन हो जाएगा अगर वो कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई नहीं करेगा तो। तो पहली कंडीशन है प्राइमल कंस्ट्रेंट, इसे हम कहते हैं प्राइमल कंस्ट्रेंट, ठीक है। Any optimal answer should satisfy these constraints, ठीक है। इसे कहते हैं प्राइमल कंस्ट्रेंट्स या primal feasibility, okay. Second constraints है डुअल कंस्ट्रेंट्स। जो हमारा लैम्डा स्टार है वो या तो जीरो, वो हमेशा जीरो या उससे बड़ा होना चाहिए, ठीक है। इसे हम कहते हैं डुअल फीजिबिलिटी, ठीक है, डुअल कंस्ट्रेंट। ये भी ऑब्वियस सी बात है क्योंकि हमने अगर डुअल प्रॉब्लम सॉल्व करी है, अगर हमने डुअल प्रॉब्लम सॉल्व करी है, आ, आपको मैं फिर से याद दिला दूं डुअल प्रॉब्लम कौन सी थी, ये थी डुअल प्रॉब्लम। तो लैम्डा जो हमें मिला है डुअल प्रॉब्लम सॉल्व करके वो जीरो से बड़ा होना चाहिए, तो ये वही है, ठीक है। तीसरी कंडीशन है Complementary Slackness, जो हमने जस्ट अभी देखी है कि जो लैम्डा स्टार है या तो वो जीरो हो या एफ आई एक्स स्टार है वो वो जीरो हो, ठीक है। इसे हम कहते हैं Complementary Slackness. ये तीसरी कंडीशन है ऑप्टिमैलिटी की, और ये कंडीशन यहाँ से आई थी। ये कंडीशन हमारी Complementary Slackness जो थी वो यहीं से आई थी कि फीजिबिलिटी गैप जो है, Duality गैप माफ कीजिएगा, वो जीरो है, यानी D star is equal to P star है, वहां से ये कंडीशन आई थी, क्योंकि D star is equal to P star is the optimality condition if you are solving a dual problem, right. तो ये हमारी तीसरी कंडीशन हो गई। और चौथा जो है वो है कि Lagrangian का जो ग्रेडियंट है वो जीरो के रिस्पेक्ट में वो वैनिश होना चाहिए, यानी वो जीरो होना चाहिए। तो एक्स स्टार पे Lagrangian जीरो होना चाहिए। तो ये जो चार कंडीशंस हैं, if strong duality holds and x lambda nu are optimal, then they should satisfy these conditions, they should satisfy KKT conditions. इसी को ही हम कैरेश कून कैरेश कून टकर कंडीशन कहते हैं।
और इसी से ही हम अब कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो मशीन लर्निंग के संदर्भ में एस एक बड़ा ही फेमस कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम है, मगर एस ही नहीं, ऐसे सपोर्ट वेक्टर मशीन ही नहीं, ऐसे बहुत सारे कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम है जो कि आप बना सकते हैं मशीन लर्निंग के केस में, या फिर एक्चुअली ये जो KKT कंडीशन है ये तो किसी भी ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के लिए सत्य होती है, तो आप बना सकते हैं। तो जो हमने अभी तक देखा है, ये जो हमारी आखिरी लेक्चर इलेवन की जो जर्नी थी, जो यात्रा थी, उसमें हमने प्राइमल प्रॉब्लम से चालू करके हमने Lagrangian लिखा, फिर हमने डुअल लिखा, फिर हमने डुअल को सॉल्व किया, और उनको सॉल्व करके हमें अब समझ में आया कि अब अगर हमें कोई भी कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम मिल जाता है तो जैसे हमने अनकंस्ट्रेंट के केस में एफ आई जो हमारा ऑप्टिमल आंसर है ग्रेडियंट जीरो लिखा था, ये वही कंडीशंस है कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के केस में, और इसे हम KKT कंडीशन कहते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अभी हमारे पास जो हमारा अंतिम लेक्चर बचा हुआ है वो है कोडिंग का लेक्चर, जो हम पाइटॉर्च में करेंगे, और उससे हमारी कोर्स की समाप्ति हो जाएगी। तो मैं चाहूँगा कि आप इसे फिर से वापस जाके रिपीट करें। हमने जो तीन उदाहरण दिए थे, हमने चार उदाहरण इस Duality के कंटेक्स्ट में डिस्कस किए हैं। ये तीन उदाहरण हैं और चौथा जो है linear equation, linear optimization problem था जो कि मैंने यहाँ पे लिखा था। ये लीनियर ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम था। तो ये जो हमने चार प्रॉब्लम्स देखी हैं, मैं चाहूँगा कि आप इसे लिखें फिर से और इसका डुअल निकालें और इसे सॉल्व करने की कोशिश करें, ठीक इन्हीं इन्हीं तरीके से जिस तरह हमने KKT कंडीशन निकाली है, बस उन्हीं कंडीशंस को लिख के सॉल्व करने की कोशिश करें। और जो भी आप, आपके डाउट्स होंगे हम उसे सॉल्व करने के लिए उन्हें उन्हें उनके आंसर देने के लिए हम बहुत ही उत्सुक हैं। तो आप इन्हें सॉल्व करें। दो मैंने सॉल्व कर दिए, दो आप इसे खुद से सॉल्व करें। टू वे पार्टीशनिंग और क्वाड्रेटिक प्रोग्राम, ये बड़े ही आसान है, कोई डिफिकल्ट नहीं है, तो आप इसे कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।